एक मित्र ने प्रश्न पूछा है कि आप कहते हैं कि विपश्यना से सारे दुख दूर हो जाते हैं, शरीर के दुख दूर हो जाते हैं, मन के दुख दूर हो जाते हैं, लेकिन यह बात समझ में नहीं आती कि कैसे विपश्यना से दुख दूर हो जाते हैं, शरीर के दुख दूर हो जाते हैं। यह प्रश्न है। तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि दुख कैसे पैदा होता है। भगवान बुद्ध ने अपनी देशनाओं में हमें समझाया कि शरीर और मन मिलकर बना हुआ है। मन के बिना शरीर बिल्कुल ही जड़ है। इस शरीर में कोई कोई मूवमेंट नहीं हो सकता अगर मन ना हो तो। आपने देखा होगा कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसको मानसिक परेशानी हो चुकी है या जो पैदाइशी मानसिक रूप से जिसका मन पूरी तरह से काम नहीं करता, उस व्यक्ति को आप अगर देखेंगे तो आप पाएंगे कि वह बहुत सारी एक्टिविटीज़ को रिस्पॉन्स ही नहीं कर पाता। आप उसको कहते रहो कि यह गुलाब का फूल है, उसके वो रिस्पॉन्ड ही नहीं करता, उसके अंदर इतनी मेमोरी ही नहीं है, उसका मन एक्टिव ही नहीं है, काम ही नहीं कर रहा है। तो आप उसको कहते रहो यह लाल फूल है, यह गुलाब का फूल है, उसको वो कोई रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, उसको कोई याद नहीं बनी रहने वाली कि आपने उसको गुलाब का फूल यह बताया है। अगले दिन आप उससे पूछोगे या अगले ही पल आप उससे पूछोगे, वो कहेगा मुझे पता नहीं। इसी तरह से बहुत सारी बीमारियां जो मानसिक रूप से जुड़ी हुई होती हैं, उससे हमें पता चलता है कि मन अगर पूरी तरह से एक्टिव न हो, शरीर पूरी तरह से रिस्पॉन्ड न कर रहा हो, तो मन और शरीर अगर न उनका आपस में तालमेल हो तो फिर शरीर की कोई अनिवार्यता नहीं। अगर मन न हो इसमें तो यह कुछ भी काम नहीं कर सकता, कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता। इसी तरह से अगर शरीर हो मन न हो तब भी यही है, और अगर मन हो शरीर न हो फिर तो मन अगर है भी, अगर शरीर ही नहीं है तो फिर तो उसकी कोई विजिबिलिटी ही नहीं है, फिर तो हम उसको कहाँ ढूंढेंगे, कैसे पकड़ेंगे, कौन पकड़ेगा। शरीर में मन मैनिफेस्ट होता है।
प्रक्षेपित होता है और मन के जरिए शरीर रिस्पॉन्ड करता है, शरीर एक्टिविटीज करता है। तो शरीर और मन एक दूसरे से इस तरह से जुड़े हुए होते हैं। इसी तरह से अगर मन हमारा पूरी तरह से सद्गुणों से न भरा हो, अगर हमारा मन निर्मल न हो, साफ न हो, अगर हमारे विचार शुद्ध न हो, अगर हमारे मानसिक क्रियाकलाप शुद्ध न हो, उनमें दुस-, वह दूषित हो, तो फिर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? उसका प्रभाव शरीर पर दिखाई देगा। कैसे दिखाई देगा, इस पर भी बात करते हैं। जैसे आपने देखा होगा, एक व्यक्ति क्रोधी होता है, उस व्यक्ति के अंदर उसका मन अभी इस बात को विचार ही नहीं कर पाता कि जो मैं क्रोध कर रहा हूँ इसका परिणाम मेरे शरीर पर दिखाई देता है, उस सामने वाले व्यक्ति पर इसका क्या असर होता है वह तो हमें दिख ही रहा है। अगर हम किसी को क्रोध करेंगे, किसी को गाली देंगे, तो हो भी सकता है कि अगर वो व्यक्ति ज़्यादा समझदार है तो आपको कोई रिस्पॉन्ड ना करे, लेकिन अगर वह व्यक्ति मूर्ख है, उतना समझदार नहीं है, तो वह भी आपको गाली का जवाब गाली से देगा, मारपीट भी हो जाएगी। यहाँ हमें दिखाई देता है कि दूसरे व्यक्ति को प्रभाव पड़ रहा है, लेकिन वह पर उसको प्रभाव पड़े या न पड़े, अगर हम क्रोध करते हैं तो हमको क्या प्रभाव पड़ता है? हम सभी क्रोध करते हैं। क्रोध करते ही क्या होता है, कभी आपने नोटिस किया? सबसे पहले आपकी हार्ट बीट बढ़ेगी, सबसे पहले आपकी हार्ट बीट बढ़ेगी, सबसे पहले आपके मुंह से कोई भी शब्द निकल जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपके अंदर से विचार ही नहीं उठेगा कि कब गाली निकल गई। वैसे आप गाली को रोक रोक कर चलते हैं, माँ बाप के सामने, भाई बहन के सामने, और एक साधारण समाज में, आ-, आम बोलचाल में, आपसी मेलजोल में, लोगों से मिलते जुलते हुए आप ऐसे रिस्पॉन्ड नहीं करते, लेकिन उस समय कब मुंह से गाली निकल गई आपको पता भी नहीं चलता। और तीसरी बात कि जब आपका शरीर क्रोध से भर जाता है, जब उसमें हार्ट बीट बढ़ जाती है, जब उसमें ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, तो वह कांपने लगता है। पूरी ऊर्जा आपके पूरे शरीर में जैसे बिजली दौड़ रही है, जैसे आपको खुजली ऐसे निकलने लगती है, पूरे आपकी, आपके शरीर में ऐसे रोंगटे खड़े होने लगते हैं। यह आपने कभी नोटिस किया? और यह शरीर अचानक ही जो इस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहा है, इसके परिणाम क्या होंगे? इसके परिणाम यह होंगे कि यह जितना ब्लड बॉडी को और ब्रेन को चाहिए था, जो इस क्रोध के वजह से ट्रिगर हुआ है और ब्रेन को ब्लड फ्लो हुआ है, इससे ब्रेन में उतने ब्लड की ज़रूरत थी नहीं, लेकिन अब क्योंकि ब्रेन को रिस्पॉन्ड करना है इस तरह से, ब्रेन को या तो आपको दौड़ाना है, आपको वहाँ से भाग जाना है, या आपको लड़ाई झगड़े में, मारपीट में उतनी एनर्जी चाहिए, तो ब्रेन उस तरह से रिस्पॉन्ड करता है। उतने फास्ट, उतनी आपकी एक्टिविटीज़, उतनी आपकी वेन्स एक्टिव हो जाती हैं, क्योंकि उनमें ब्लड दौड़ने लगा है अब। और इसके परिणाम क्या होते हैं? इसके परिणाम ये होंगे कि आपके ब्रेन से जो केमिकल निकल रहा है, जो आपको ऊर्जा दे रहा है, यह केमिकल आपको सिर्फ ऊर्जा ही नहीं दे रहा है, यह सिर्फ आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा है, यह नेगेटिव रिस्पॉन्ड भी है। नेगेटिव रिस्पॉन्ड यह है कि यह भी पॉसिबिलिटी है कि ब्रेन को आपने इतना एक्टिव करने की वजह से ब्रेन में इतने ब्लड की ज़रूरत नहीं थी। यह नसें जो बड़ी नाजुक हैं, ये फट भी सकती हैं, इसीलिए जो व्यक्ति ज़्यादा क्रोध करता है किसी दिन उसका ब्रेन हेमरेज हो जाता है। और यह बचा जा सकता था। इसके लिए ऐसा नहीं है कि अगर क्रोध कोई अगर कोई व्यक्ति गाली दे रहा है या कोई व्यक्ति आपको आपके हिसाब से काम नहीं कर रहा है तो आप उसके ऊपर इतना क्रोध करें कि आपकी आपका ब्रेन हेमरेज ही हो जाए। मतलब यह है कहने का कि हम अपना ही नुकसान कर लेते हैं, दूसरे का नुकसान हो रहा है या नहीं हो रहा है यह तो बात की बात है। और यह नुकसान हमने कैसे किया? यह नुकसान हमने ऐसे किया कि हमें अभी तक यह पता ही नहीं है कि क्रोध के बाद परिणाम क्या होते हैं, दुष्परिणाम क्या होते हैं। क्रोध के पैदा होते ही आपकी पूरी बॉडी का सिस्टम पूरा ही बदल जाता है। इस बॉडी में जो अभी तक टूट फूट होने की वजह से जो इसकी रिकवरी हो रही थी, जो अभी तक खाना डाइजेस्ट हो रहा था, जो अभी तक एक नॉर्मल बॉडी चलती है, उसके जो फंक्शन हो रहे थे, वह सारे फंक्शन रुक जाते हैं। और वह सारे फंक्शन रुकने के बाद सारा ही ब्लड सर्कुलेशन, सारी ही एनर्जी, सारा ही आपका बॉडी का ग्लूकोज, बॉडी बॉडी से शुगर, आपके लीवर से शुगर ट्रांसफॉर्म होती है एक केमिकल के रूप में जो ब्रेन को एक्टिव करने के लिए ज़रूरी होती है, जिसको कॉर्टिसोल कहते हैं। एक ऐसा केमिकल रिलीज करना होता है बॉडी को, वह लीवर से उसका कनेक्शन है। और इसके परिणाम क्या होते हैं कि आपका लीवर काम करना बंद कर देता है उस समय, यानी उस समय कोई भी भोजन हो जो आपने खाया है या जो बॉडी को पचाना है, वह बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं करेगी, और बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं करेगी तो परिणाम क्या होंगे कि आपका लीवर अपसेट हो जाएगा, आपका पेट अपसेट हो जाएगा, आपकी इंटेस्टाइन अपसेट हो जाएंगी, आपका पूरा सिस्टम ही ब्लॉक हो जाएगा। परिणाम यह होगा कि आपका पेट सूख जाएगा, परिणाम यह होगा कि आपकी बॉडी में, आपके पेट में एसिड बनने लगेगा। हमें कुछ भी पता नहीं है। और ये क्रोध हम क्यों करते हैं? क्योंकि हमें होश ही नहीं है, हमें न तो जानकारी है और न ही हमने कभी अपने मन को देखा है। अब कभी हमने अपने मन पर विचार डाला ही नहीं, कभी हमने अपने मन के जो रिस्पॉन्सेज हैं, अपने मन को जानने और समझने की कोशिश ही नहीं करी। और विपश्यना हमें मन को किस तरह से निर्मल करना है, मन को किस तरह से समझना है, इस मन में किस तरह से इसके रिस्पॉन्सेज हैं, किस तरह से ये काम करता है, किस तरह से इसमें संस्कार लगते हैं, किस तरह से इसमें मेमोरी बनती है और किस तरह से यह शरीर को नचाता है, शरीर को चलाता है, शरीर के समस्त अंगों को किस तरह से यह विचार मन में उठकर नचाते हैं, चलाते हैं, रिस्पॉन्ड करवाते हैं और हम अपने पूरे जीवन चक्र को चलाते हैं इस तरह से। लेकिन हम सोच रहे हैं कि हम शरीर हैं, हमें तो मन का पता सिर्फ तब चलता है जब हम कहते हैं हमारा यह मन नहीं हो रहा है, हमारा मूड स्विंग है, हमारा मूड अपसेट है। उस समय हम कहते हैं कि हमारा मन, और नहीं तो हमें मन का कुछ पता नहीं। हमें मन का पता सिर्फ खाते पीते और इस तरह से क्या अच्छा लग रहा है, क्या बुरा लग रहा है, उसी समय पता चलता है, वो भी थोड़ी देर के लिए, नहीं तो हमें कुछ भी पता नहीं चलता। हमें तो सिर्फ इन छोटी-छोटी बातों में ही मन का पता चलता है। लेकिन यह मन 24 घंटे इस शरीर से इस तरह से जुड़ा हुआ है, शरीर की हर एक्टिविटीज़ को, हर मोमेंट को, यह मूवमेंट को यह मन चला रहा है। और जिस समय भी हम विपश्यना करते हैं उस समय हमें यह सब पता चलता है। तब हमें पता चलता है कि विपश्यना क्या होती है, तब हमें पता चलता है कि मानसिक कष्ट क्या होता है, मानसिक दुख क्या होते हैं, तब हमें पता चलता है कि किस तरह से वेदनाएं उठती हैं, किस तरह से यह सुख और दुख के रिस्पॉन्सेज मन की वजह से शरीर पर असर करते हैं और शरीर में रोग लगता है। शरीर में रोग इसलिए लगता है, आप सोचो अगर आप, अगर कोई व्यक्ति क्रोध न करे तो क्या उसके लीवर में फ़र्क पड़ेगा? अगर कोई व्यक्ति क्रोध न करे तो क्या आप सोचते हैं कि उसका ब्रेन इस तरह से काम करेगा जिस तरह से वो कुछ भी कर जाता है? एक समझदार व्यक्ति हाथ में चाकू उठा के या हाथ में गन उठा के, पिस्टल उठा के किसी को मार दे रहा है, तो क्या कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति जो क्रोध नहीं करता, जो मन पर विचार, मन को देख रहा है, मन पर विचार करता है, अपने विचारों को देख रहा है, पढ़ रहा है, समझ रहा है, क्या उस व्यक्ति से यह उम्मीद की जा सकती है कि वो कुछ भी कह देगा? कहीं भी एक पढ़ा लिखा सभ्य व्यक्ति कहीं भी किसी भी व्यक्ति को गाली दे देगा?
यह हम समझ सकते हैं? हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें कुछ पता ही नहीं, हम बेहोश हैं। ये इस बेहोशी को तोड़ने के लिए भगवान बुद्ध ने हमें ध्यान का तरीका बताया और उस ध्यान के तरीके का नाम है विपश्यना। और समस्त जो आर्य अष्टांगिक मार्ग, जो बुद्ध ने कहा कि इस भवलोक से पार जाने का जो मार्ग है, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, वो है आर्य अष्टांगिक मार्ग, जिसमें हम समस्त अपने पूरे जीवन चक्र को देखते हैं कि हम किस तरह से कर्म करते हैं, किस तरह से विचार उठते हैं, किस तरह से हम अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, किस तरह से हम चीज़ों को देखते हैं, किस तरह से हम संकल्प लेते हैं, कितनी दृढ़ शक्ति, इच्छा शक्ति हमारे अंदर है, कितनी इच्छा शक्ति हमारे अंदर होनी चाहिए, किस तरह से हम अपने मन को देखते हैं, किस तरह से हम व्यायाम करते हैं, किस तरह से हम अपने कर्मों को करते हैं, कौन से कुशल कर्म करते हैं, कौन से अकुशल कर्म करते हैं, उनके परिणाम क्या होते हैं और स्मृति क्या होती है, किस तरह से हमें हमारी यादाश्त बनी रहनी चाहिए, यादाश्त के ले तरीके कितने लेवल हैं, इन सब बातों को किस तरह से होश चौबीसों घंटे बना रहे कि कोई व्यक्ति हमें गाली दे रहा है या कोई व्यक्ति हमें प्यार कर रहा है तो हमारा रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, वह रिस्पॉन्स होश में या बेहोशी में होना चाहिए और कैसा होना चाहिए, इन सब बातों को हम विपश्यना में और आर्य अष्टांगिक मार्ग में समझते हैं। उसके लिए हमें कुछ नियम पालन करने होते हैं। सील के नियम भगवान बुद्ध ने इसलिए दिए कि हमें क्या खाना है, कितना खाना है, किस तरह से व्यवहार करना है प्राणियों से, किस तरह से हिंसा नहीं करनी है, मान किस तरह से मांस नहीं खाना है, किस तरह से शराब नहीं पीनी, नशा नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, किसी के साथ धोखाधड़ी नहीं करनी। इन सब बातों को हमें भगवान बुद्ध ने क्यों बताया? इसलिए बताया कि इसके वजह से ही हमारा शरीर ठीक रहेगा, इसी की वजह से हमारा मन ठीक रहेगा और इसी की वजह से हम इस शरीर, इस भवलोक से मुक्त हो पाएंगे, नहीं तो नहीं हो पाएंगे। हमारा जो जीवन है अभी हमें लग जरूर रहा है कि हम बहुत ही लेविश स्टाइल में जीवन जी रहे हैं, लेकिन ये बेहोशी का जीवन है। बुद्ध इसको जीवन नहीं मानते। हाँ, लेकिन हम मानते हैं। हम कहते हैं कि देखो हम महल में रह रहे हैं, देखो हमारे इतने नौकर चाकर, इतनी गाड़ियाँ हमारे पास, देखो हम पूरे संसार में जो है घूम रहे हैं, देखो हम इतना व्यापार बिजनेस कर रहे हैं, इतने एक्टिव हैं, इतने इतना रिस्पॉन्स करते हैं, इतना इंटेलेक्ट हमारे अंदर है, हमारे अंदर इतना ब्रेन है, तभी तो हम ये कर पा रहे हैं, इतने हमारी पढ़ाई लिखाई है तभी तो हम कर पा रहे हैं, हम इतने इंटेलेक्चुअल हैं। लेकिन भगवान बुद्ध कुछ नहीं मानते इन बातों को। बुद्ध कहते हैं कि अगर बेहोशी है तो जीवन नरक ही बन जाएगा और एक दिन मौत आएगी, सब छीन लेगी और इस भवलोक से छुटकारा नहीं होगा।
तो इसलिए जो इन मित्र का प्रश्न है कि कैसे शरीर और मन पर असर पड़ता है, आज हम इसको क्रोध के जरिए हमने समझने की कोशिश की। इसी तरह से बाकी जितने भी हमारे विकार हैं, चाहे मोह है, चाहे लोभ है, चाहे अहंकार है, आत्मभाव है, इन सब से शरीर पर प्रभाव पड़ता है, मन पर प्रभाव पड़ता है और रोग लगते हैं, मानसिक रोग भी लगते हैं, शारीरिक रोग, रोग भी लगते हैं और जीवन अंत अंत तक नरक बन ही जाता है। तो हमें विचार जरूर करना चाहिए। नमो बुद्धाय।